Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. त्रिविमीय ज्यामिति क्लास ट्वेल्थ माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की क्लासेस चल रही हैं और आज हम लेक्चर नंबर टू यहाँ पर आपके सामने लेकर के आए हुए हैं। कल के लेक्चर नंबर वन में मैंने आपको मेन बातें क्या पढ़ाई थी। कल मैंने आपको पढ़ाया था एक बिंदु रूप <clears throat> मतलब कि रेखा का समीकरण जो कि एक बिंदु से होके जाता है, और कल मैंने उसका सदिश और कार्तीय दोनों समीकरण आपको पढ़ाया था। जानकारी के लिए बता दूं, पहला सदिश समीकरण था vector A plus lambda vector B, और जिसका कार्तीय रूप था x minus x one upon A equal to y minus y one upon B equal to z minus z one upon C. ये हुआ करता था कल इसका कार्तीय रूप। कल हम लोगों ने यहाँ तक कर लिया था। ओके, आई होप। और इसके बाद में एक और समीकरण मैंने जो आपको कराया था उसका था दो बिंदु रूप रेखा का। रेखा का दो बिंदु रूप देख लीजिए <clears throat> क्या था, दो बिंदु से जाने वाली रेखा का समीकरण vector R vector A plus lambda vector B minus A, और इसका जो समीकरण आया था वो था x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one. तो ये सारे आपने इक्वेशंस देख लिए थे कल, इन पर हमने डिटेल में चर्चा कर ली थी। आज क्या पढ़ना है, आज हमें पढ़नी है दो बातें। एक रेखाओं के प्रकार। तो रेखाओं के प्रकार पर एक डिटेल डिस्कशन यहाँ पर करेंगे हम कि रेखाएं कितनी प्रकार की होती हैं थ्री डी में। तो आज है रेखाओं के प्रकार, ठीक। तो देखिए थ्री डी में रेखाएं दो प्रकार की होती हैं, एक होती है समतलीय और दूसरी होती है असमतलीय। ओके, समतलीय रेखाएं। तो समतलीय रेखाएं ऐसी रेखाएं जिनको आप इस समतल में बना सकते हो। आपके पास आपकी कॉपी, आपकी पेन है और आप अपनी कॉपी पेन से, आप अपनी पेन से अपनी कॉपी में कोई भी दो रेखाएं बनाएं, वो एक समतल में ही होंगी, वो समतलीय रेखाएं होंगी, क्योंकि आप उनको किस पे बना रहे हो, एक प्लेन, प्लेन एक समतल है। जैसे देख लीजिए, मान लीजिए मेरे पास एक समतल है और इस समतल में मैं असंख्यों रेखाएं बना सकता हूँ। ये मैंने बनाई, <clears throat> ओके, मैंने ये बनाई, फिर ये बनाई, फिर ये बनाई, ओके, फिर ये बनाई, कुछ भी रेखाएं मैं बना सकता हूँ ऐसे ऐसे। तो ये रेखाएं आपके पास कहलाती हैं समतलीय रेखाएं। अब समतलीय रेखाएं जो कि किसी एक समतल में है, उनके दो रूप हो सकते हैं। या तो समतलीय रेखाएं जो होंगी, ओके, या तो वो कैसी होंगी, समांतर होंगी।
या तो वो क्या होंगी, प्रतिच्छेदी होंगी। जी हाँ, तो या तो समतलीय रेखाएँ समांतर होंगी या तो समतलीय रेखाएँ कैसी होंगी, प्रतिच्छेदी होंगी। ठीक, या तो समतलीय रेखाएँ समानांतर होंगी। एक समतल में आपने कोई भी दो रेखा बनाई है, चलिए देख लीजिए, ये मेरे पास एक समतल है और इस समतल में मैं एक रेखा बना रहा हूँ, दो रेखाएँ बना रहा हूँ। ये देखिए मेरे पास समतल है, अब इसमें मैंने दो रेखाएँ बना दी हैं। ये देखिए दो रेखाएँ मैंने एक ये बना दी है। अब ध्यान से, आप तो कह रहे हैं कि सर यहाँ पे तो प्रतिच्छेद कर रही है, चलो एक और ले लो। ये समतल है, एक रेखा ये है, एक रेखा ये है। अब आप कहोगे ये कैसी है, बेटा ये भी देखो, इसको आगे बढ़ाओगे तो कभी ये प्रतिच्छेद करेगी और रेखा कभी ख़त्म नहीं होती है। जो आपको दिखता है वो क्या होती है, रेखा खंड। आपने नाइन्थ क्लास से पढ़ा होगा, रेखा के दोनों तरफ एरो हुआ करते हैं और आप जो लेते हो पढ़ने के लिए उसे आप रेखा खंड बोलते हैं। तो रेखा कभी समाप्त नहीं होती है। तो अगर आपको भले ये इतनी सी दिख रही है बट आगे जाके कभी ना कभी तो एक कट करेगी ना। तो इस तरीके से किसी समतल में बनी हुई रेखाएँ या तो समांतर हो सकती हैं और या तो प्रतिच्छेदी हो सकती हैं। <clears throat> ओके, पहचानना बहुत आसान है कि कौन सी रेखा समांतर है, कौन सी रेखा प्रतिच्छेदी है, बहुत आसान है पहचानना। समांतर रेखाओं के बारे में कल मैंने आपको बता दिया था कि अगर दो रेखाएँ समांतर हैं, आपके पास पहली रेखा है आर वन बराबर A one plus lambda vector B one और दूसरी रेखा है R R equal to A two plus lambda vector B two. दो रेखाएँ आपके पास में हैं और अगर आप जानना चाहते हैं कि ये समांतर है कि नहीं है तो दोनों के बी वन और बी टू को वॉच करो। क्या बी वन और बी टू दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं? क्योंकि अगर समांतर रेखाएँ होंगी तो इनके जो दिशात्मक सदिश हैं वो भी आपस में क्या होंगे, इनके दिशा सदिश भी आपस में समांतर ही होंगे। मतलब इनमें कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, इनमें प्रॉपर्टी लगेगी A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. अगर ये प्रॉपर्टी लग रही है, इसका मतलब ये जो आपके दोनों के दोनों सदिश हैं वो कैसे हैं, समांतर हैं। <clears throat> आपके दोनों के दोनों सदिश समांतर हैं, है ना। तो रेखाओं को पहचानना, समांतर रेखाओं को पहचानना बहुत आसान है। समांतर रेखाओं को पहचानना बहुत आसान है। अब हमारा टॉपिक है क्या, दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी, इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो मैं समतलीय रेखाओं में चल रहा था, मैं भूल ही गया, मैं समतलीय, मैं चल रहा था रेखाओं के प्रकार के बारे में। आज की टॉपिक जो थी रेखाओं के प्रकार, तो मैंने दिखा दिया। एक तो होती हैं समतलीय रेखाएँ, तो समतलीय में दो प्रकार की कैटेगरी है, एक समांतर और एक प्रतिच्छेदी, एक समांतर और एक प्रतिच्छेदी। ओके, और असमतलीय रेखाएँ <clears throat> ऐसी रेखाएँ जिनको आप तल में नहीं बना सकते हो, उनको बोलते हैं असमतलीय रेखाएँ। जैसे देखो, ये एक रेखा आपने अपने पेपर में बनाई और पेपर को फोड़ते हुए एक रेखा <clears throat> पीछे से आगे आ रही है, ये आपकी स्क्रीन में पीछे से आगे आ रही है। एक रेखा ये है और एक रेखा पीछे के पीछे के तल से आगे आ रही है। तो ध्यान से देखो, आप इन दोनों रेखाओं को कभी किसी एक तल में नहीं बना सकते हो। क्यों? क्योंकि ये तो आपके स्क्रीन के पीछे से सामने की तरफ आ रही है जहां आप बैठे हुए हो, ये आपकी आंख लगी हुई है, ओके, पीछे से आ रही है और ये इस तल में है। आप इन दोनों को लेकर के कोई एक समतल नहीं बना सकते हो, इसलिए ये रेखाएं, ये जो दो रेखाएं आपके पास में हैं, इनको आप क्या बोलते हैं? असमतलीय रेखाएं। इनको बोलते हैं क्या? असमतलीय रेखाएं, ठीक है ना। इसको आप समझना चाहते तो आप एक काम करिए, आप जिस भी पेज में पढ़ाई कर रहे हैं, एक खाली पेज ले लीजिए और एक खाली पेज में एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ऐसे नीचे एक लाइन आप ड्रॉ कर दीजिए। एक पेज में आपने एक लाइन ड्रॉ कर दी, बोलो भाई श्री ड्रॉ कर दिया? हाँ। और उस पेज के ऊपर एक पेन से एक छोटा सा होल कर दें, लाइन के ऊपर थोड़ा सा कहीं पर भी एक होल कर दें, पेन की निप को अंदर डाल करके उसमें होल कर दें। कर दिया होल पेज के ऊपर। अब मानिए ये इमेजिन के लिए कि इस पेन के होल से अगर आपके पास कोई <clears throat> पुरानी रिफिल वगैरह पड़ी हो तो इस पेन के होल से पुरानी रिफिल को आर पार कर दीजिए। <clears throat> कोई पुरानी रिफिल हो, कुछ भी पतली सी कोई सीख वगैरह हो तो उसको आर पार कर दीजिए। कर दिया आर पार? हाँ। अब ध्यान से देखिए कि दो रेखाएं आपके सामने दिख रही हैं, एक तो ये नीचे वाली और एक तो ये आर पार वाली। आप देखिए ध्यान से, क्या इन दोनों रेखाओं को लेकर के क्या कोई समतल जा सकता है जिसमें ये दोनों रेखाएं एक बार में फिट हो जाएं? नहीं जा सकता, बिल्कुल सही। तो ये रेखाएं कहलाती हैं असमतलीय रेखाएं। क्या कहलाती हैं ये? इनको बोलते हैं असमतलीय रेखाएं। और अगर सदिश के नाम का इस्तेमाल करो तो ये कहलाते हैं असमतलीय सदिश। <clears throat> अब बात आती है कि दो रेखाओं के बीच की दूरी। तो अगर असमतलीय रेखाएं होंगी तो उनके बीच की दूरी निकालने के लिए जो आपने होल बनाया है, होल से नीचे वाली रेखा पर परपेंडिकुलर गिरा दो। जो होल बनाया है नीचे वाली रेखा पर लंब गिरा दो, और यही जो लंब निकलेगा वो कहलाएगा दो <clears throat> असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी।
यही जो लंब है इसको कहलाएगा दो असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। बोलो क्लियर हुआ? हाँ, तो दो असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी, यही आपका परपेंडिकुलर, यही लंब आपका कहलाएगा दो असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। अब आपको असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी निकालनी है। मैं दोनों रेखाओं के समीकरण आपको अलग-अलग बताता हूं। पहली रेखा है मान लो vector A plus lambda vector B one, और दूसरी रेखा है मान लो vector A plus lambda A two आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आर लिख दो, A one plus lambda vector B one, और दूसरी रेखा है R two, R equal to vector A plus lambda vector B two. तो असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी हम पढ़ रहे हैं। एक बार फिर से मैं बता दूं हम क्या पढ़ रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। पहले असमतलीय पढ़ लेते हैं, फिर समतलीय पढ़ेंगे ना। चलिए <clears throat> यहाँ पे बताता हूँ। तो आपके पास में आप क्या पढ़ रहे हैं? आप पढ़ रहे हैं असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। जी हाँ, तो आपके पास मैं बता रहा था ये आपका पेज है, ये एक रेखा है पहली या एक सदिश है, और ऊपर से ये दूसरा सदिश आ रहा था बाहर की ओर, और आपने ये परपेंडिकुलर डाल दिया है, ये P पॉइंट है, ये M पॉइंट है, और रेखाओं के समीकरण लिख लीजिए। पहली रेखा है वेक्टर r बराबर A one plus lambda vector B one, और दूसरी सदिश है vector r equal to A two plus कुछ कांस्टेंट म्यू ले लो यहाँ पे वेक्टर बी टू, ये ले लिया आपने A two plus mu vector B two. दोनों कैसी हैं? असमतलीय हैं, असमतलीय रेखाएं हैं, दोनों के बीच की दूरी देखिए किस तरीके से निकालेंगे। फॉर्मूला याद करिए, P M equal to vector, ठीक ना, P M equal to vector A two minus A one, vector A two minus A one cross, नहीं नहीं क्रॉस नहीं, डॉट आता है, dot B one cross B two, mod के अंदर ये रहेगा पूरा का पूरा, ये मॉड के अंदर पूरा का पूरा, और अपॉन में B one cross B two. Yes, <clears throat> याद कर लीजिए फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। ये P से लेके M के बीच की दूरी है, ये P से लेके M के बीच की दूरी है। PM परपेंडिकुलर डिस्टेंस, लंबवत दूरी, A two minus A one dot B one cross B two upon mod of B one cross B two. किसके लिए लगेगा? असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी।
असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। चलिए ये हो गया। अब इसके बाद इसको मैं, ये किस रूप में है, ये सदिश रूप में है, मतलब जो जो आपको दिया है आप पुट करते जाइए, आपका आंसर आता चला जाएगा। जो जो आपको दिया गया है आप पुट करते जाइए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, न्यूमेरिकल जब करेंगे तब आपको और बेहतर समझ में आएगा कि इसको हम कैसे हल करते हैं। अच्छा, थोड़ी सी एक चीज़ यहाँ पे मैं बताऊंगा, ध्यान से देखिए कि अगर ये वाली लाइन जो है, जो आपने अपने होल करी है कॉपी कॉपी के पेज में, अगर P से लेकर के M नीचे आता जाए, तो अगर ये नीचे आता जाएगा तो देखो नीचे आने की स्थिति क्या होगी। अगर ये नीचे आता जाएगा तो इसकी क्या स्थिति बनेगी, समझो इसको। देखो P पॉइंट नीचे आया तो ये यहाँ पर पहुंच गया, और नीचे आया ये यहाँ पर पहुंच गया, और नीचे आएगा तो ये M के ऊपर आ जाएगा, और जैसे ही ये पॉइंट M के ऊपर आएगा तो ये रेखाएं कैसी हो जाएंगी, समतलीय हो जाएंगी। मतलब <clears throat> ये यहाँ से लेके यहाँ और ये एक दूसरे को क्रॉस करेंगी तो ये रेखाएं प्रतिच्छेदी हो जाएंगी, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी। ओके, ये रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी और प्रतिच्छेदी रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होगी, जीरो। प्रतिच्छेदी रेखा, ये देखो ये दूरी थी ना, ये कम होते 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 इसी के ऊपर आ गया, तो ये दूरी कितनी हो गई, जीरो हो गई। तो प्रतिच्छेदी रेखा होने का प्रतिबंध या समतलीय होने का प्रतिबंध, क्योंकि समतलीय हो जाएंगी तो इनके बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ओके, तो अगर ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी तो इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है ना, अगर ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी तो इनके बीच की दूरी जीरो हो जाएगी। मतलब पीएम का जो मान है वो काय के इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल। तो पीएम को जीरो रख दो तो जीरो इक्वल टू कितना आ गया, <clears throat> mod A two minus A one dot B one cross B two upon में mod of B one cross B two. तो ध्यान से देखो बच्चों, ये B one cross B two नीचे वाला है, इसके साथ जाकर के जीरो हो जाएगा। तो क्या कंडीशन बन गई, कंडीशन बन गई mod of A two minus A one dot B one cross B two equal to कितना, जीरो। क्या है ये, ये है समतलीय होने का प्रतिबंध, प्रतिच्छेदी होने का प्रतिबंध। अगर दो रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं, अगर दो रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं तो ये चीज क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये चीज क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। <clears throat> एक बार फिर से बता देता हूं, देखिए आपने जो पीएम निकाला था, आपने जो पीएम निकाला था, पी से लेकर के एम तक की दूरी पीएम इक्वल टू कितना निकाला था, mod of A two minus A one cross B one cross B two, यहाँ पे डॉट है भाई, बार बार क्रॉस रख देता हूँ, सही करो, dot B one cross B two upon mod of B one cross B two, ये है। अब क्या करना है आपको, अगर ये रेखाएँ समतलीय हैं, नहीं समतलीय मत कहिए, समतलीय भी कह सकते हैं, अगर ये रेखाएँ अभी तक क्या थी, ये ऊपर था, अगर ये रेखा अगर नीचे होते जाएगी तो एक समय आएगा ये प्रतिच्छेद कर देगी, और जिस समय ये रेखा प्रतिच्छेद करेगी उस समय ये जो दूरी होगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो <clears throat> प्रतिच्छेदन के लिए ये P है, ये M है, प्रतिच्छेदन के लिए PM का मान कितना हो जाएगा, जीरो। तो zero equal to mod of mod of A two equal to mod of A two minus A one dot B one cross B two upon mod of B one cross B two. अब ये वाली जो चीज़ है इसके साथ जीरो के साथ मल्टीप्लाई होके क्या हो गई, जीरो हो गई। तो फाइनली जो परिस्थिति हमारे पास बन गई वो क्या हो गई, zero equal to mod of A two minus A one dot B one cross B two. क्या है ये? ये प्रतिबंध है दो रेखाओं के प्रतिच्छेदन का। यस, तो अगर दो रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं तो प्रतिच्छेदन की शर्त क्या है? प्रतिच्छेदन की शर्त, अगर दो रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं तो mod of A two minus A one dot B one cross B two equal to कितना, जीरो। नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है आपके दो रेखाओं के प्रतिच्छेद करने की शर्त, ठीक है ना। तो ये मैंने किस रूप में, वेक्टर फॉर्म में मैंने यहाँ पर प्रतिच्छेदन की शर्त बनाई है। अगर दो रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं तो सदिश रूप में उनके प्रतिच्छेद करने की शर्त ये होगी जो लिखी हुई है, mod of A two minus A one dot B one cross B two बराबर जीरो। और प्रतिच्छेदन करने के लिए दोनों रेखाओं को एक समतल में आना ही पड़ेगा, तो इसलिए इसी शर्त को समतलीयता की शर्त भी बोलते हैं।
ओके, मतलब दोनों रेखाएँ समतलीय होंगी तो ये कंडीशन लगेगी। बोलो क्लियर आया समझ में? ओके, अब देखो इसका हम कार्तीय रूप बना लेते हैं। अभी तो ये कौन सा रूप था, सदिश रूप है। अब इसका हम कार्तीय रूप बना लेते हैं जिससे आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है। तो आइए हम इसके कार्तीय रूप की बात कर लेते हैं कि भाई इसका कार्तीय रूप क्या होगा। आपने देखा दो सदिश होते हैं, vector r equal to A one plus lambda vector B one. तो मैं पहला कार्तीय रूप क्या लिखता हूं, X one X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap plus lambda into A one I cap plus B one J cap plus C one K cap, ये है। देखिए कार्तीय रूप में बनाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसका सूत्र आपको याद होना चाहिए। तो पहले मैं सूत्र लिख देता हूं कि कार्तीय रूप में दो रेखाएँ आपके पास जो दी गई हैं उनके बीच की दूरी कितनी होगी। कार्तीय रूप में दो रेखाएँ जो आपके पास में दी गई हैं उनके बीच में दूरी कितनी होगी। तो ये पहली रेखा जो होती है आपके पास में r बराबर A one plus lambda vector B one, जिसको कार्तीय रूप में आप लिखते हो क्या, x minus x one upon A one equal to y minus y one upon B one equal to z minus z one upon C one equal to lambda. ये पहला समीकरण आपके पास रेखा का होता है। दूसरी रेखा जो होती है वो होती है vector r equal to A two plus lambda vector B two, जिसका समीकरण आप लिखते हो x minus x two upon A two equal to y minus y two upon B two equal to z minus z two upon C two equal to lambda. अब इन, ये दोनों रेखाएँ अगर असमतलीय रेखाएँ हैं तो इनके बीच की दूरी का सूत्र याद कर लो। इनके बीच की दूरी का सूत्र याद कर लो। क्या था वहां पर सूत्र था, P से लेके M बराबर A two minus A one dot B one cross B two upon mod of B one cross B two. बस, तो सूत्र याद करो यहाँ पे, ये सदिश रूप है, कार्तीय रूप में सूत्र क्या होता है देखो मैं लिख रहा हूं, x two minus x one, y two minus y one, Z two minus Z one upon A one B one C one और A two B two C two. ये ऊपर रहता है और नीचे क्या रहता है, नीचे रहता है सारणिक। चलो देखो कैसे, इसको छिपा लो, B one cross B two का सारणिक लिखना है तो इसको रोक लो, क्या बनेगा? B one C two minus B two C one, तो यहाँ आएगा B one C two minus B two C one का स्क्वायर प्लस, फिर इसको रोक लो, क्या आएगा? A one C two minus A two C one का square, A one C two minus A two C one का स्क्वायर, और लास्ट में A one B two minus A two B one का स्क्वायर। ये है कार्तीय रूप में दूरी निकालने का सूत्र। अब मर्जी आपकी, आपको किस रूप से निकालना है। वैसे कार्तीय रूप से निकालने में ज़्यादा आसानी रहती है, फालतू का वेक्टर अपन को झेलना नहीं पड़ता, तो कार्तीय रूप में आप दूरी जो है ज़्यादा आसानी से निकाल पाएंगे। ठीक है, यस, ये हो गया कार्तीय रूप से दूरी निकालने की बात। अब आगे देखिए कुछ और बात करते हैं। अगर आपको पता है कि रेखाएं प्रतिच्छेद कर रही हैं, ये देखो ये रेखा है, ये P है, और ये यहाँ से आपने इस पे लंब डाला था PM। अगर P नीचे आता गया, नीचे आता गया, नीचे आता गया, तो एक समय आएगा कि ये M के ऊपर आ जाएगा और उस समय ये रेखाएं क्या हो जाएंगी, प्रतिच्छेद करेंगी या समतलीय हो जाएंगी। तो प्रतिच्छेद या समतलीय होने के लिए जो P से लेके M तक का मान था, रेखा नीचे आती गई, तो PM बराबर कितना हो गया, जीरो। PM बराबर कितना हो गया, जीरो। इसका मतलब ये जो समीकरण आपने निकाला है, ये देखो भाई, ये जो समीकरण आपने निकाला है PM, ओके, इसका मान मैं किसके इक्वल रख सकता हूँ, जीरो के इक्वल। तो ये जो इसके हर में है ये पूरा का पूरा, ये जीरो के साथ जाके गुणा हो जाएगा और क्या हो जाएगा, जीरो। तो आंसर क्या बनेगा, very very important, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, A one B one C one और A two B two C two, answer कितना होगा, जीरो। ये किस चीज़ की शर्त है, ये दो चीज़ों की शर्त है, दो रेखाओं के प्रतिच्छेदन की, और दूसरा अगर प्रतिच्छेद करेंगी तो क्या होंगी, समतलीय होंगी। दो रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी तो क्या होंगी, समतलीय होंगी। तो नोट कर लीजिए, यही प्रतिच्छेदन की शर्त है और यही समतलीय होने की शर्त है। यही प्रतिच्छेदन की शर्त है और यही समतलीय होने की भी शर्त है। वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, देखो कार्तीय गुणन के रूप में, कार्तीय निर्देशांक के रूप में जो आपके वेक्टर पॉइंट होते हैं ना, ए वन ए टू, कल मैंने बताया था ए टू क्या होता है, x two i cap plus y two j cap plus z two k cap. तो यहाँ पे आप उनकी वैल्यू रख दो, और कैसे रखो क्या रखो उसको छोड़ो, सीधे आपको फॉर्मूला याद रखना है कि x two minus x one मतलब जो दूरी होती है कार्तीय गुणन में जो दूरी होती है इसको पी एम बोलते हैं। ओके, किसकी दूरी, बिंदु की, रेखा की, नीचे वाली रेखा से लंबवत दूरी, ये P है, ये M है, तो ये जो दूरी हुआ करती है ये होती है। और अगर ये दूरी कम करते जाओगे तो ये दूरी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। जिस समय ये दूरी जीरो हो जाएगी उस समय आपकी रेखा कैसी हो जाएगी, समतलीय हो जाएगी और क्या करेगी, प्रतिच्छेद करेगी। बोलो क्लियर हुआ? चलिए आइए इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाए तो बिल्कुल मजा आ जाएगा आपको। ये देखिए आपके पास में ये रेखाएं दी गई हैं, ये रेखा दी गई आपके पास में, कह रहा है कि रेखाओं इतने और इतने दो रेखाएं हैं। तो देखो ध्यान से, ये है r इक्वल टू ये बन गया vector A, A one plus lambda vector B one, और ये बन गया इतना पार्ट ए टू प्लस ये क्या बन गया बी टू। तो ये देखिए आपने क्या किया, आर लिखा, ये ए वन लिखा, ए टू लिखा, बी वन लिखा, बी टू लिखा। अब क्या निकाल लिया आपने, A two minus A one निकाल लिया। क्यों? क्योंकि जो फॉर्मूला मैंने आपको याद कराया है दोनों के बीच की दूरी का वेक्टर फॉर्म का क्या होता है, A two minus A one dot B one cross B two. Okay, तो पहले A two minus A one निकाल लिया और फिर क्या किया, बी वन में बी टू का क्रॉस कर दिया और ऊपर दोनों का डॉट प्रोडक्ट है। अच्छा, आगे पीछे कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट में कोई भी आगे हो कोई भी पीछे हो कोई फर्क नहीं करता। नहीं तो आप बोलोगे सर आपने तो A two minus A one को आगे किया था, इसको पीछे कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फॉर्मूला लगा दो, B one cross B two यहाँ पे रख दो, A two minus A one, और नीचे mod of B one cross B two. तो ये B one cross B two जो आया है उसका क्या निकाल लोगे, मैग्नीट्यूड, उसका मापांक निकाल लो। तो कैसे निकलेगा देख लो, यहीं पर मैं निकाल देता हूँ। अंडर रूट माइनस वन का स्क्वायर प्लस क्या है टू का स्क्वायर और प्लस माइनस वन का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर चार, एक पाँच और एक छः, तो आंसर कितना आएगा इसका रूट छः। तो यहाँ पे रूट छः पुट कर दिया है। चलिए अब जल्दी से इस क्वेश्चन को एक बार करिए खुद से, फिर तब आगे बढ़ेंगे जब आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि रेखाओं इतने तथा इतने के एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं। ये देखो भाई कह रहा है कि सिद्ध करो कि ये रेखाएं प्रतिच्छेद करती हैं। अगर प्रतिच्छेद करेंगी तो इसी फॉर्मूले को लगाओगे तो जो न्यूनतम दूरी आएगी प्रतिच्छेद करने पर कितनी आ जाएगी, जीरो। तो देखिए इसमें पहचान लीजिए, ये क्या है, ए है, ए वन, ये है बी वन, ये है ए टू, ये क्या है बी टू। तो A one B one A two B two की पहचान हो गई। इसके बाद क्या निकाल लीजिए, A two minus A one और B one cross B two. ये देखिए B one cross B two निकाल लिया, A two minus A one निकाल लिया था और B one cross B two यहाँ पे नहीं निकाला गया, शायद आगे निकाल लिया गया होगा। ओके यस यस, ये A two minus A one है और B one cross B two निकाल लिया गया। और निकालने के बाद जब हम इसके अंदर पुट करते हैं, याद होगा आपको ऊपर वाला पार्ट मैंने क्या बताया था, प्रतिच्छेदन की शर्त। तो प्रतिच्छेदन की शर्त क्या बताई थी मैंने, ये देखिए, ये है प्रतिच्छेदन की शर्त। अगर प्रतिच्छेद करेंगी तो ऊपर वाला पार्ट किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के। ओके, क्योंकि टोटल इक्वल टू जीरो हो जाएगा, इसलिए ऊपर वाला पार्ट ही जीरो के इक्वल मान सकते हैं। सो देखिए A two minus A one, ये देखिए क्या रूल बनता है, A two minus A one, A one dot B one cross B two equal to कितना, जीरो। तो आपने A two minus A one dot B one cross B two निकाला तो कितना आ गया, जीरो आ गया। और जीरो आ गया इसका मतलब क्या है, ये ये प्रतिच्छेद करती हैं। इस तरीके से दूरी निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन फिर से यही है, न्यूनतम दूरी ज्ञात करने का, है ना। बहुत सारे क्वेश्चन न्यूनतम दूरी ज्ञात करने के हैं, तो आप इनको स्वयं से लगाइए, बड़े आराम से ये बन जाएंगे। चलिए अगले कंसेप्ट की ओर चलते हैं। <clears throat> अगला कंसेप्ट है, अभी आपने देखा कि रेखाएं अगर असमतलीय हों तो उनके बीच की दूरी हमने निकाल दी, और हमने बोला कि जो दो असमतलीय रेखाएं हैं उनके बीच की दूरी का फॉर्मूला मैंने बता दिया। अब समतलीय रेखाओं के बीच की दूरी, भाई समतलीय रेखाएं मतलब एक समतल वाली रेखाएं, तो एक समतल में आप कोई भी दो रेखाएं अपने मन से बना लो, आपकी कॉपी समतल है उसमें दो रेखाएं आप मन से बना लो, तो या तो रेखाएं प्रतिच्छेदी बनेंगी या रेखाएं समांतर बनेंगी। ओके, तो समतलीय रेखाएं या तो प्रतिच्छेदी होंगी और या तो समतलीय रेखाएं क्या होंगी, समांतर होंगी। तो बहुत ही इजी कंसेप्ट है। अगर समतलीय रेखाएं प्रतिच्छेदी हैं तो दो प्रतिच्छेदी रेखाओं के बीच की दूरी क्या होती है, हमेशा जीरो होती है। दो प्रतिच्छेदी रेखाएं आपस में आके प्रतिच्छेद करेंगी। जैसे मैं बोलूंगा एक रेखा ये है, एक रेखा ये है, मैं बोलूंगा इनके बीच की दूरी ज्ञात करो, अरे इनको थोड़ा सा आगे और बढ़ाइए, ये देखो इसको भी आगे बढ़ाओ, ये देखो एक दूसरे को काट कर दी है। तो प्रतिच्छेदी रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा क्या होती है, शून्य होती है। प्रतिच्छेदी रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा शून्य हुआ करती है। तो <clears throat> इसमें तो कुछ करना नहीं है। अब समतलीय रेखाएं देखिए, समतलीय में प्रतिच्छेदी वाला पार्ट हो गया, अब समांतर वाला पार्ट देखिए, दो रेखाएं आपके पास ये हैं और दोनों समांतर हैं।
कैसे समांतर पहचानोगे? इनके दिशात्मक सदिश को देख करके। दोनों के दिशात्मक सदिश एक ही होंगे। पहली रेखा A one plus mu vector B one लिख देता हूँ मैं यहाँ, पहली रेखा A one plus mu vector B one और दूसरी रेखा A two plus mu vector B two, और बी वन और बी टू आपस में क्या होंगे? पैरेलल, समान, समांतर होंगे बी वन और बी टू। तो ये इस तरीके से पहचान में आ जाएँगे कि एक दूसरे के समांतर हैं। एक पहला रेखा का समीकरण ये है, दूसरी रेखा का समीकरण ये है। आपको करना क्या है, आपको इन दोनों के बीच की दूरी निकालना है। ये तो इनके बीच की दूरी का सूत्र d मान लो दूरी है, तो d is equal to, very important formula बता रहा हूं, d is equal to mod of A two minus A one, mod of A two minus A one cross B upon mod of B. ये फॉर्मूला याद कर लीजिए। ये दोनों रेखाओं, कौन सी, समांतर रेखाओं के बीच की दूरी है। नोट कर लीजिए इसको। अगर समांतर रेखाएँ आपके पास में हैं तो दूरी इस प्रकार से, इस समीकरण से आप दूरी ज्ञात कर सकते हैं। D equal to A two minus A one cross B upon mod of B. D equal to A two minus A one cross B upon mod of B. ठीक है, लिख लिया। चलो अब कोशिश करते हैं इस पर एक सवाल मिल जाए, है ना। अच्छा एक बात और करेंगे। आपने क्या देखा फॉर्मूला समांतर रेखाओं के बीच की दूरी के लिए? D मतलब दूरी बराबर A two minus A one cross B upon mod of B. ये तो कई जगह हो सकता है इस फॉर्मूले को ऐसे दे दिया जाए, B cross A two minus A one upon mod of B. दोनों फॉर्मूले में आंसर सेम आएगा। क्यों आएगा? हालाँकि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए एक ही नहीं होते हैं, एक दूसरे के निगेटिव होते हैं। ओके, ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए एक दूसरे के निगेटिव होते हैं, बट जब यदि मॉड लगा दो तो मॉड से नेगेटिव चिन्ह गायब हो जाता है, इसीलिए यहाँ पर मॉड लगा हुआ है। तो मॉड लगने की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आएगा, चाहे आप ये वाला फॉर्मूला लगाओ चाहे आप ये फॉर्मूला लगाओ। अब आपको जो अच्छा लगे आप याद कर लो। तो चलो एक सवाल करते हैं, एक पैरेलल लाइन का क्वेश्चन करते हैं। चलिए तो देखिए जैसे ये समीकरण आपके सामने एक दिया गया है, मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है। समांतर रेखाओं x minus one upon two equal to y minus two upon three equal to z minus three upon four तथा x minus two upon four y minus three upon six equal to z minus four upon eight के बीच की दूरी ज्ञात करो। इसने खुद ही बता दिया है कि रेखाएं समांतर हैं, पहली चीज, और ना भी बताया होता तो हम पता कर लेते। सबसे पहले देखो ये रेखा किन बिंदुओं से जा रही है। आपको रेखा का समीकरण बनाना है, किस रूप में आपको बनाना है समीकरण, वेक्टर आर बराबर vector A plus lambda vector B के रूप में। तो पहली वाली रेखा का समीकरण क्या दिया है, x minus one upon two equal to y minus two upon three equal to z minus three upon four. और आपने रेखा का समीकरण क्या क्या पढ़ा है, x minus x one upon A equal to y minus y one upon B equal to z minus z one upon C. तो इससे इसकी तुलना करिए तो देखिए एक्स वन की जगह कौन बैठा है, ए बैठा है। एक्स वाई वन की जगह कौन बैठा है, टू बैठा है। तो एक्स वन इक्वल टू है one, y one equal to है कितना, two, x one equal to है वन, वाई वन इक्वल टू है टू और जेड वन इक्वल टू कितना है, थ्री। ओके, ये आपके पास क्या बन गए, x one y one z one. और मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि रेखा जिन बिंदुओं से होके जाती है उनसे क्या बनता आपका ना, पॉइंट वेक्टर ए। तो पहली रेखा बनेगी A one plus lambda vector B one. तो ए वन मिल गया हमको, ए वन क्या मिलेगा, I cap plus two J cap plus three K cap. बहुत प्रैक्टिस लगेगी आप लोग को थ्री डी सीखने में, खूब क्वेश्चन करने पड़ेंगे। ये बन गया अपने पास ए वन। किससे निकाला, इन बिंदुओं से, वन टू थ्री से लाइन जा रही है। और इसके रेखा के लाइन के डायरेक्शन रेशियोज क्या है, बी वन वेक्टर कितना है, तो बी वन वेक्टर है देखो टू थ्री फोर, तो two I cap plus three J cap plus four K cap. लो भाई मजे आ गए, पहली लाइन आपकी निकल चुकी है। अगर आपको लाइन बनाना है तो बना भी सकते हो। लाइन को लिखोगे, पहली line vector R equal to A one plus lambda vector B one. तो ए वन कितना आया है, I cap plus two J cap plus three K cap. और बी वन कितना आया है, बी वन आया है आपका two I cap plus three J cap plus four K cap, two I cap plus three J cap plus four K cap. ये आपका आ गया पहली लाइन। दूसरी लाइन देखिए बना देता हूं मैं, फर्स्ट लाइन तो हो गई, नंबर वन दे दो। दूसरी लाइन किस पॉइंट से जा रही है, देखो क्वेश्चन में ही दिख जाता है, ये टू से जा रही है, ये थ्री से जा रही है, फोर से जा रही है। तो टू थ्री फोर का position vector two I cap plus three J cap plus four K cap plus lambda into इसके डायरेक्शन रेशियो क्या है, four I cap plus six J cap plus eight K cap. लो भाई मजे आ गए, हमारे दोनों वेक्टर बन गए हैं। पहला है वेक्टर आर बराबर A one plus lambda vector B one और दूसरा है A two plus lambda vector B, lambda vector B two. इसको लैम्डा वेक्टर बी टू मत कहो, इसको म्यू वेक्टर बी कहो। क्यों? क्योंकि दोनों पैरेलल हैं, और जब दोनों पैरेलल होते हैं तो मैंने आपको देखो क्या लिखाया था यहाँ पे <clears throat> यहाँ पे मैंने बताया था lambda A one plus mu vector B one और A two plus mu vector B two. मतलब इससे कुछ खास लेना देना नहीं है, मैं आपको तो पैरेलल पहचानना सिखाता हूँ बस, बाकी छोड़ो। देखो ध्यान से, यहाँ पर आपके पास में अगर आप सेकेंड वाले से टू कॉमन ले लो, बहुत अच्छे से सुनना, सेकेंड वाले से two I cap plus three J cap plus four K cap, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप यहाँ से टू कॉमन ले लो तो देखो क्या बच जाएगा। टू कॉमन ले लिया तो two I cap plus three J cap plus four K cap. जी हाँ, अब ध्यान से देखो दोनों वेक्टर सेम हो गए। जो मैं कह रहा था ना, दोनों वेक्टर आपके सेम हो गए। ये देखो, ये बी वेक्टर यहाँ भी है और बी वेक्टर यहाँ भी है। ये देखो, इसीलिए दोनों पैरेलल हैं। ये दोनों क्या है? पैरेलल है। हम्म, दिख गया। अब आपको निकालना है डिस्टेंस। क्या निकालनी है? डिस्टेंस। तो मैंने क्या पढ़ा है? Distance equal to mod of A two minus A one cross में B upon mod of B. बस ये फॉर्मूला आपको लगना है, A two minus A one cross B upon mod of B. थोड़ा सा सुधार करना चाहूँगा यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को और क्लियर करना चाहिए। यहाँ पर मुझे दोनों vector as a vector B suppose करना पड़ेगा। <clears throat> थोड़ी सी यहाँ पे चेंज करूँगा। अगर रेखाएँ समांतर हैं तो पहली line vector A plus lambda vector B और दूसरी लाइन जो होगी वो क्या होगी? Vector A plus mu vector B. हाँ, क्योंकि पैरेलल है तो ये पार्ट इसका दोनों का सेम होगा, सेम बन जाएगा। तो अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत डिफिकल्ट है, बट चिंता मत करिए, जब आप क्वेश्चन करेंगे ना ये धीरे धीरे आपको चीज़ें बनेंगी, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स लेवल की स्टडी है तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा यार, है ना, उसको सीखने में वक्त लगता ही है। तो मेनली आप अपने काम पे आ जाओ। आपका जो फॉर्मूला है क्या है? A two minus A one cross B upon mod B. तो बस यहाँ पर आप इस फॉर्मूले को लगाओ और आपका आंसर आ जाएगा। आपको ए टू पता है, आपको ए वन पता है, आपको बी दोनों का पता है और आप मोड भी निकाल सकते हो। चलो लगाओ एक बार, ट्राई करो, फिर मैं भी लगवाता हूँ। <clears throat> चलिए आइए तो देखिए किस तरीके से इस क्वेश्चन को करते हैं। आपको क्या चाहिए? A two minus A one. तो ये दिया है ए वन, ये दिया है ए टू। तो सबसे पहले मैं A two minus A one निकालता हूँ। <clears throat> ए टू कितना दिया है? Two i cap plus three j cap plus four k cap. A one कितना दिया है? I cap plus two j cap. तो डायरेक्टली मैं इससे इसको माइनस करता हूँ, तो टू आई में से आई गया कितना बचा? आई कैप। थ्री में से टू जे गया कितना बचा? प्लस जे कैप। और फोर में से थ्री गया कितना बचा? प्लस के कैप। तो ये आ गया A two minus A one. Okay, B vector मतलब दोनों का जो कॉमन वेक्टर निकला है, तो देखो दोनों में कॉमन क्या है? Two i cap plus three j cap plus k cap, मतलब दिशात्मक सदिश जो दोनों की दिशा है। तो बी वेक्टर कितना है? Two i cap plus three j cap plus four k cap. Okay, चलिए अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है A two minus A one और बी का क्रॉस। तो मैं क्या करूंगा, क्रॉस प्रोडक्ट करने के लिए ये वेक्टर और इस वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट यहीं कर देता हूँ। क्रॉस प्रोडक्ट करने में क्या लेते हैं, I cap j cap k cap, और इसके बाद A two minus A one के कॉर्नर कौन कौन है, वन वन वन, और इसके कॉर्नर कौन कौन है, टू थ्री एंड फोर, ये इसके कॉर्नर है। चलो तो सॉल्व करते हैं। आई कैप सबसे पहले वन फोर जा फोर एंड थ्री वन जा तीन एकम तीन हो गया, एक चौके चार और तीन एकम तीन, बीच में फिर किसका साइन आता है, माइनस का, पहला प्लस होता है और बीच में फिर किसका आता है, माइनस का। ओके, तो माइनस <clears throat> इसको इसके साथ आएगा तो एक चौके चार और दो एकम दो हो जाएगा, फिर प्लस का के कैप, एक गुणे तीन तीन और दो गुणे एक दो। ओके, चलो हल कर दो तो कितना हो गया, चार में से तीन गए एक आई कैप, चार में से दो गए कितना हो जाएगा, माइनस का दो जे कैप, और तीन में से दो गए कितना आ गया, प्लस का के कैप। लियो भाई क्या आ चुका है ये, ये आ चुका है हमारा A two minus A one cross B, क्योंकि हमने A two minus A one ये था, इसके साथ इसका क्रॉस प्रोडक्ट किया है, तो ये आ चुका है A two minus A one cross B. Okay, अब देखो क्या चाहिए हमें, इसका मॉडुलस चाहिए है ऊपर, तो इसका मॉडुलस निकालूंगा तो अंडर रूट वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर और वन का स्क्वायर वन, तो चार एक पाँच अंडर रूट कितना हुआ छः। तो ऊपर आएगा मेरे पास इस फॉर्मूले से d इक्वल टू, ऊपर मेरे पास आ गया रूट सिक्स, और नीचे क्या है, नीचे सदिश b का परिमाण है, तो सदिश b का परिमाण, सदिश b क्या है, ये है, तो अपॉन में सदिश b का परिमाण, देखो दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह। ओके, तो सोलह और नौ पच्चीस और पच्चीस और चार कितना हो गया उनतीस, तो answer d equal to under root six upon under root twenty nine. चलो चेक करते हैं, <clears throat> ये देखिए बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर आया हमारा under root six upon under root twenty nine. आपको इनके मेथड से करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पैरेलल लाइन में मेरा वाला फॉर्मूला आप इस्तेमाल कीजिए जो मैंने आपको बताया है। क्या फॉर्मूला लिख देता हूँ, फॉर्मूला है पैरेलल लाइन में डी, डी यानी कि distance equal to mod of okay A two minus A one cross करके B upon mod of B. बस आपको ये फॉर्मूला लगाना है, इससे आपका आंसर दौड़ा दौड़ा आ जाएगा, जैसे अभी अपन ने यहाँ पे आंसर निकाला है। ओके, क्या क्या निकालोगे, A two minus A one निकालोगे, ओके, फिर क्या निकालोगे, बी निकालोगे, दोनों का क्रॉस करोगे और दोनों का क्रॉस करने के बाद इनका मैग्नीट्यूड निकाल करके A two minus A one cross B का मैग्नीट्यूड निकाल करके क्या करोगे, मॉड ऑफ बी का डिवाइड कर दो, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। चलिए ठीक है, तो यहाँ तक हमारा ऑलमोस्ट जितना पॉइंट सिलेबस में है थ्री डी के अभी के रिसेंटली जो हमको एग्जाम में पूछा जाना है वहाँ तक हमने पूरा का पूरा कवर कर लिया है। अब बचती है आपकी प्रैक्टिस। तो बच्चों आप क्वेश्चन सारे के सारे लगा डालो और जो नहीं बनेगा वो मैं आपको बताऊंगा ही। ओके, नो नेक्स्ट क्लास में आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन लगा के आइए। Okay, thank you so much, bye bye.